नमस्कार, INBCN NEWS की खास पेशकश सारथी में आपका स्वागत है। दर्शकों, जिस प्रकार से आप जानते हैं, हम इस कार्यक्रम के माध्यम से सारथी भाइयों के प्रश्नों के हल आपके समक्ष रखते हैं और इस कड़ी में हमारे साथ मौजूद है प्रह्लाद अग्रवाल, जो कि गोपाल परिवार फाउंडेशन के संस्थापक एवं अध्यक्ष है। आपका बहुत बहुत स्वागत है प्रहलाद जी आज की इस कड़ी में। तो आज के इस कड़ी का सबसे पहला प्रश्न आता है कि जिस प्रकार से देखा गया है पुलिस द्वारा नो हॉकिंग जो है अभियान चलाया जा रहा है, इसको आप किस दृष्टि से देखते हैं? क्योंकि कई बार जो देखा गया है कि बड़े वाहनों की तीव्रता, उनके हॉर्न की तीव्रता काफी मात्रा में होती है और इस माध्यम से कहीं ना कहीं जो है ऐसे सारथी भाई भी दंडित हो सकते हैं। क्या बताना चाहेंगे इसके?
मेरा ऐसा मानना है कि कानून बनाना बहुत अच्छी बात है, उसको इम्प्लीमेंट अच्छे से करवाना और सरकारी ऑफिसर या कोई भी उसका नाजायज फायदा नहीं उठाए, उस पर कार्रवाई होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे हॉर्न के लिए अभी बताया गया, हॉर्न के लिए वैसे भी उससे आवाज़ होती है, कोई डर के आगे पीछे दौड़ता है और कुछ एक्सीडेंट भी हो सकते हैं। उसके लिए सबसे पहले तो हमको हाईवेज पे कोई उल्टा सीधा वाहन नहीं आए। स्टेट हाईवे पे भी मतलब जो गाय वगैरह भैंसे वगैरह ये चलाते हैं वो खुले लेके घूमते हैं, तो हमको जानवर नाम की चीज रोड पे नहीं आनी चाहिए। उसके लिए एनजीओ द्वारा या सरकारी ऑफिसरों द्वारा या किसी द्वारा ऐसी व्यवस्था की जानी चाहिए कि जो रोड पे सिवाय इंसान के और वाहन के पशु पशु वगैरह नहीं आने चाहिए। उसके लिए सरकार को विशेष ध्यान देना चाहिए। जब तक सरकार इन पे कार्रवाई नहीं करेगी, कानून सरकार बहुत अच्छे अच्छे बनाती है। बीच में एक कानून ये भी बनाया था कि भाई सारथी भाइयों को वहां से गाड़ी छोड़ के नहीं भागना पड़े, और उसमें सरकार ने ये विचार नहीं किया कि अगर वो गाड़ी नहीं छोड़ के भागेगा पब्लिक उसको मार देगी, तो उसके लिए सरकार ने क्या सोचा। तो सरकार को कानून बनाते वक्त जो हमारे देश की कमी है वो पहले कैसे दूर की जाएगी, उसको कैसे दूर किया जाए, उस पर सोचेगी तो ही हमारा देश जो हमारे नेता लोग या हमारे जो प्रधानमंत्री जी चाहते हैं तभी वो सार्थक होगा।
अ, सीधे तौर पर बोला जाए तो ऐसी कौन सी भी चीज रास्ते पर नहीं आनी चाहिए ताकि जो है हॉर्न बजाने की आवश्यकता पड़े या जोर से जो है हॉर्न बजाने की आवश्यकता पड़े और जोर से हॉकिंग हो, ध्वनि प्रदूषण हो, ऐसा ही कुछ कहना है प्रहलाद जी का। दूसरा प्रश्न भी यहाँ निर्माण होता है कि शहर में काफी मात्रा में निर्माण कार्य चल रहा है और बड़ी मात्रा में जो है रास्ते बनाए जा रहे हैं, पुल का निर्माण हो रहा है, इसके चलते काफी मात्रा में जो है एक्सीडेंट देखने को मिल रहे हैं। तो आप सारथी भाइयों से क्या अपील करना चाहेंगे ताकि जो है इस स्थिति में भी वह सुरक्षित ड्राइव कर सके और सुरक्षित अपने घर जा सके?
इसमें मेरी मेरा मानना या मेरी रिक्वेस्ट ऐसी है कि जहाँ भी यहाँ हो, जहाँ वो, जहाँ काम चल रहा हो, उससे पहले बोर्ड या कुछ ऐसा लगना चाहिए जिससे कि सारथी भाई उसको पढ़ के अपनी गाड़ी की स्पीड घटा दे और कम कर दे। और दूसरा, जो जो भी वहाँ कुछ करवा रहा है उसमें वहाँ आदमियों की व्यवस्था ऐसी की जाए कि भाई अगर मान लो शॉर्ट रास्ता है तो वन साइड एक बार दिया जाए, दूसरी साइड से दूसरी दफा दिया जाए। और वहाँ जो अगर मान लो किसी का पर्सनल घर बन रहा है तो वहाँ वो जो रोड पे सब सामान डाल देता है वो नहीं होना चाहिए, जिसकी वजह से वे दूसरी साइड से आने वाले को दिखता नहीं है और जिसकी वजह से एक्सीडेंट होते हैं। ये सरकार को पहले देखना चाहिए कि जिस आदमी को उन्होंने परमिशन दी है या सरकार जो खुद काम करवा रही है वहाँ कोई अड़चन नहीं आए। तो पहले सारथी भाइयों के को जगाने से पहले सरकार को भी जागना पड़ेगा कि कौन सी चीज कैसे की जाए जिससे कि सारथी भाइयों से कोई गलती नहीं हो।
कुछ दिनों में नई सरकार का गठन होने जा रहा है, 4 जून को मतगणना है, उसके बाद जो है नई सरकार का गठन होगा। किसी भी पार्टी की सरकार आए, आप उस सरकार से क्या अपेक्षा रखते हैं सारथी भाइयों के कल्याणार्थ?
मैं सारथी भाइयों के कल्याण के लिए उनसे अपील करूंगा कि जब भी जितने भी पहले के कानून हैं उन कानून के बारे में एक बार फिर से विचार करें और वो कानून इम्प्लीमेंट क्यों नहीं हुए उस पर भी विचार करें और उसका मिसयूज किस किस ने किया है। जो भी नई सरकार आए, मैं ऐसा मानता हूं कि उसमें सबसे पहले उनकी ड्यूटी ये होनी चाहिए कि भाई सारथी के बगैर हमारा देश चलेगा कि नहीं चलेगा वो डिसाइड करें। अगर सारथी के बगैर हमारा देश नहीं चल सकता है तो उनको सारथियों की तकलीफों को, जैसे वो फौजी की या आम नागरिक की तकलीफ दूर करने के लिए वचनबद्ध हैं या हमारे विधान में लिखा हुआ है, उसी तरह उनको सारथियों को क्या तकलीफ आती है वो तकलीफें नहीं आए उसके बारे में उनको विचार करना चाहिए। और सारथी भाइयों को मैं ये कहूंगा कि वो अपने आप को पहचाने, वो सरकार के साथी बने, सरकार के लिए अच्छा सोचें और सरकार उनके लिए अच्छा सोचे तो ही रास्ता हमको मिलेगा।
देखा गया है कि सीबीएसई के टेंथ और ट्वेल्थ दोनों है रिजल्ट लगे हुए हैं और जहां के सारथी भाइयों के बच्चे ने भी काफी अच्छे मार्क्स लाकर वो पास हुए हैं। क्या बताना चाहेंगे उनको, किस प्रकार से शुभकामनाएं देना चाहेंगे उनके आगामी भविष्य के लिए?
उसके आगामी जो बच्चे पढ़ने में तेज हैं, मैं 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 और किसी की नहीं बात करता, मैं अपने बच्चे की बात करता हूँ। मेरा ग्रैंडसन टेंथ का exam दिया है, उसके मार्क आए हैं 95.16। अगर जो 80 प्लस लाते हैं उन बच्चों को खूब पढ़ना चाहिए और खूब करना चाहिए। पर जिन बच्चों को एडमिशन नहीं मिलता है या जिनके परसेंटेज कम रह जाते हैं, उस उनको मैं ये मानता हूँ कि सारथी का जो काम है वो भी एक इंजॉयमेंट वाला काम है। एक ही उसमें तकलीफ है कि उनको घर जाने को कम मिलता है। वो तो हमारे फौजी भाइयों को भी कम मिलता है और को भी कम मिलता है। वो इसके बारे में भी सोचें कि वो सारथी बन के पहले किसी की गाड़ी पे ड्राइविंग करे, फिर अपनी गाड़ी लेके अपने परिवार को और अपने को। मेरा ऐसा मानना है कि एक साथी अगर उसकी अपनी गाड़ी है तो पचास से पचास हजार से लाख रुपया महीना कमा सकता है। तो मैं नई जनरेशन को ये से अपील करूंगा कि वो इस धंधे को गलत रूप में न देख के, उसको सही रूप में देख के और इस पे विचार करे और आगे आए।
कि देश का बोन मैरो है सारथी भाई, क्योंकि सारथी भाई नहीं होंगे तो जिस प्रकार से परिवहन हो रहा है, परिवहन पूरी प्रकार से जो है स्थगित हो जाएगा। और जिस प्रकार से शरीर में ब्लड चलता है और ब्लड समाप्त होने के बाद जिस प्रकार से व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है, उसी प्रकार से जो है देश का विकास या कहीं ना कहीं रुक जाएगा। तो आप क्या बताना चाहोगे सारथी भाइयों के भविष्य के विषय में, आप क्या बोलना चाहेंगे और क्या अपील इस वक्त करना चाहेंगे इस कड़ी में आप?
सारथी भाइयों की किस पहले मैं मेरी सरकार से या मैं मेरे जो लॉजिस्टिक से जुड़े हुए भाई हैं, जो लॉजिस्टिक इंडस्ट्रीज में जिनको 10 साल 20 साल 50 साल हो गए, उनसे अपील करना चाहूंगा कि वो सारथी भाइयों के लिए सोचे और सारथी अपने आप को सेफ और अच्छा महसूस करे और उसको कोई भी अगर परेशानी होती है तो अच्छे एनजीओ बनने चाहिए या अच्छे सरकारी ऑफिस में उनकी सुनवाई होनी चाहिए कि भाई मेरे को ये लोग इस तरह से तंग करते हैं, और उस पर अगर कोई जो उनको तंग करता है उस पर ऐसा कानून बनना चाहिए कि जिससे सारथी को लगे कि भाई मे, मेरी लाइफ भी सेफ है।
जो सारथ्व काफी आवश्यक है देश के विकास के लिए, साथ ही साथ देश की उन्नति के लिए। लेकिन देखा गया है कि ड्राइवर लाइन को काफी निम्न दर्जे से जोड़ा जाता है, काफी निम्न दर्जे से जो है उसकी तुलना की जाती है। क्या बताना चाहेंगे जिस प्रकार से जो है सारथी भाइयों का और ड्राइवर भाइयों का जीवन उच्चीकृत हो, साथ ही साथ जो है उन्हें एक उच्च स्तर पर देखा जाए?
वो तो मैंने पीछे भी आपने ये प्रश्न दूसरे रूप में किया था, तब मैंने अपील की थी कि हमारे सरकार को चाहिए कि सारथी की आवश्यकता को देखते हुए, सारथी के काम को देखते हुए, सारथी के सेवा भाव को देखते हुए, सारथी के आ, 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 काम के टाइम को देखते हुए, जिस तरह फौजी फौजी के लिए सरकार सोचती है, उनको भी फौजी जैसा ही दर्जा मिलना चाहिए और उनकी भी उनको निगलेक्ट नहीं करके उनकी बात सुनी जानी चाहिए। अगर वो सच्चा साबित होता है, अच्छा साबित होता है, उसके साथ जो भी गलत करता है उसको दंडित किया जाना चाहिए।
तो दर्शकों, जिस प्रकार से हमने प्रहलाद जी से बात की, देश के विकास के सागर की एक एक बूंद जिस प्रकार से आवश्यक है, उसी प्रकार से जिस प्रकार से बोन मैरो देश का है सारथी भाई, और इन सारथी भाइयों की बदौलत जो है आज परिवहन योग्य रूप से चल रहा है। लेकिन इनके कल्याणार्थ सरकार क्या सोच रही है, साथ ही साथ जो है संबंधित अधिकारी क्या सोच रहे हैं, संबंधित जो है प्रशासन क्या सोच रहा है, ऐसे कई प्रश्न यहाँ उपस्थित हुए हैं। साथ ही साथ जो है सारथी भाइयों के प्रश्नों के हल भी जो है प्रहलाद जी के माध्यम से गोपाल परिवार फाउंडेशन के संस्थापक एवं अध्यक्ष प्रह्लाद अग्रवाल जी के माध्यम से यहाँ हम देते हैं। साथ ही साथ अगली कड़ी में हम कई प्रश्न लेकर आएंगे, कई प्रश्नों के जो है हल इस कार्यक्रम के माध्यम से आपके समक्ष रखे जाएंगे। मैं था मनीष टेमरे और हमारे साथ थे प्रह्लाद अग्रवाल।